परम पिता परमेश्वर कहते हैं, त्वम कृष्णो असि, तू कृष्ण है। योगेश्वर कृष्ण के माता पिता ने जो कृष्ण नाम रखा उनका तो कहाँ से लिया शब्द? है? वेद से। जो मैं रात को आपको बता रहा था ना, संसार भर के पदार्थों के जितने भी नाम हैं, वो सब वेद से लेकर के रखे गए हैं। तो कृष्ण कौन होता है? काला, है ना? काला सांप है, वो भी कृष्ण है। है ना? काले आपके बाल है, काला तवा है है ना? काली अंगूठी है, काला घड़ी का फीता है, काला धागा है, काला टिक्का है तो सब कृष्ण है। पर ये तो है भौतिक अर्थ, शाब्दिक अर्थ है। तीन प्रकार के अर्थ होते हैं किसी भी शब्द के, आदिदैविक, आदिभौतिक और आध्यात्मिक। आदिदैविक अर्थात जितने भी देव हैं, जड़ देवता जितने भी संसार में हैं, उनके नाम को परिभाषित करने वाले, उनसे संबंधित, जैसे काला बादल, वो भी कृष्ण कहलाता है। जब घुमड़ घुमड़ करके सावन की घटाएँ आती हैं तो वो आह्लादित करती है। माताएँ गीत गाती हैं, झूले झूलती हैं। आजकल तो नहीं झूलती, पहले झूलती थी। तो आह्लादित हो जाते हैं। सावन के गीत गाते थे ना पहले, सावन के गीत अलग हैं, कार्तिक मास के गीत अलग थे, फाल्गुन के अलग थे, फिर वसंत ऋतु के अलग थे। और वेद में सामूहिक नृत्य का विधान है। सामूहिक जीवन को आनंदित करने के लिए, और माताएँ पहले रात को इकट्ठी होकर के गीत गाती थी और नृत्य भी करती थी। गाँव में तो हमने भी देखा है, शहरों का तो बहुत पहले करते होंगे, पर गाँव में तो मैंने देखा है बचपन में, सारे मोहल्ले की माताएँ और बालिकाएँ, युवतियाँ, स्त्रियाँ, बूढ़ी बूढ़ी भी आती थी साथ में, वो बैठ करके ताली बजाती थी, जवान नाचती थी, छोटे छोटे बच्चे थे, हम देखा करते थे। तो उससे क्या बढ़ता था?
दिन भर थके हुए, सुबह से शाम तक काम में लगे हुए, और जो अपने निकृष्ट पतियों की मार भी खाई होगी कईयों ने दिन में, है ना? गुस्सा भी उनका झेला होगा, उनका सहन किया होगा। फिर रात को दो घंटे नाचना और गाना तो वो क्या कर देता था उनको? स्ट्रेस फ्री, फ्रेश कर देता था। उसमें प्रोक्षामी, प्रापूर्वक उक्षा। प्रोक्षामी का अर्थ है मैं तुम्हें आनंद से सिंचित करता हूं। परमेश्वर कहते हैं कृष्णो असि, तुम कृष्ण हो। प्रोक्षामी, मैं जब तुम कृष्ण हो तो मैं फिर तुम्हें आनंद से सींचता हूं। जैसे सूखे खेत में पानी डालते हैं तो क्या हो जाता है? हरा भरा हो जाता है, उल्लास आ जाता है उसमें, और सब कोपलें नई नई निकलती हैं। तो जब कृष्ण का ये तो आदिदैविक और आदि भौतिक अर्थ है, आध्यात्मिक अर्थ भी है कृष्ण का। क्या है आध्यात्मिक अर्थ? जो आपको आकर्षित करता है। भगवान भी कृष्ण, भगवान का नाम कृष्ण भी है। एक भगवान का नाम क्या है? कृष्ण भी है। राम भी भगवान का नाम है, ईश्वर का नाम है, क्योंकि गुणों पे आधारित। ईश्वर का ये बात समझ लीजिए, एक नाम तो मुख्य है, वो तो एक है, एक नाम वो तो मुख्य है। जब भी हम उससे व्यवहार करेंगे तो तब तो वो मुख्य नाम ही व्यवहार में लेना होगा। और जब हम उसकी स्तुति करते हैं, स्तुति, तो स्तुति हमेशा गुणवाचक शब्दों से की जाती है। जैसे दिनेश पथिक, दिनेश इसका नाम मुख्य नाम है, ये गाता बहुत अच्छा है, ये इसकी स्तुति है। गायक बहुत अच्छा है, बहुत सुंदर, अरे इसके गले पे सरस्वती बैठी है, ये गुणों का वर्णन हो रहा है अब, है ना। ये बहुत सौम्य है, ये बहुत बुद्धिमान है, और ये बहुत अच्छा भाई है, ये बहुत अच्छा फूफा है, ये बहुत अच्छा जीजा है, बहुत अच्छा साला है, बहुत अच्छा पुत्र है, बहुत अच्छा ये पिता है, बहुत अच्छा ये दादा है, बहुत अच्छा ये पोता है। कितने नाम हो गए?
हैं? जब इनकी बहन इनको दिनेश बोलती है तो उसका मतलब क्या होता है? कौन सा गुण है? भाई। और जब इनकी पत्नी दिनेश बोलती है, तब कौन सा गुण है? पत्नी जब दिनेश बोलती है तो वो क्या देखती है? इनके अंदर क्या देखती है? पति। और बहन जब इनको दिनेश बोलती है तो क्या देखती है? भाई। और इनकी माँ जब दिनेश बोलती है, वो क्या देखती है? पुत्र। और इनकी बुआ जब दिनेश बोलती है तो फिर वो क्या कहती है? भतीजा। इनका साला जब दिनेश बोलता है तो उसको क्या, वो क्या कहता है? और जब जीजा दिनेश बोलता है तो साला। एक व्यक्ति, एक दिनेश के कितने अर्थ हैं? एक दिनेश के कितने अर्थ हैं? जीजा भी, साला भी, भाई भी, भतीजा भी, मामा भी, भांजा भी। और जब ये बैंक में अकाउंट खोलने जाएगा तो फिर क्या क्या लिखेगा नाम अपना? राम सिंह का भांजा, श्याम सिंह का जीजा, है? या हरनाम सिंह का साला, क्या लिखेगा नाम? क्या लिखेगा? दिनेश पथिक। मुख्य जब व्यवहार है तो फिर किससे होता है? व्यवहार जब होता है तो मुख्य नाम से, स्तुति जब होती है गौण नामों से। तो व्यवहार जब उपासना करेंगे, जब आप उपासना करेंगे तब किसका जाप करना है? मुख्य नाम। और वो नाम क्या है? ओम। बाकी सब गुणवाचक नाम है। और वो कितने हैं? गुणवाचन, गुणवाचक नाम कितने हैं? असंख्य। मुख्य नाम कितने हैं? एक। इसलिए गुरु नानक देव जी महाराज ने जब परमपिता परमेश्वर की उपासना के लिए उनके शिष्यों ने कोई नाम सुझाने को कहा तो क्या लिखा नाम? एक ओंकार। और ये कहाँ से लाए? कहाँ से आया? गुरु नानक देव जी महाराज विद्वान व्यक्ति थे, सुपठित थे, थोड़ी थोड़ी संस्कृत जानते थे और उपनिषदों को पढ़ा और उपनिषदों से ये मांडुक्य उपनिषद से ये ओंकार शब्द उन्होंने उठाया। मांडुक्य उपनिषद के पहले ही मंत्र में दो बार ओंकार शब्द आया है। सुनो।
ओमिति तदक्षरम् इदं सर्वं तस्य उपव्याख्यानम्। भूतं भवद्भविष्यदिति सर्वमोङ्कारेव। यच्चान्यत्त्रिकालातीतम्। तदपि ओङ्कारेव। तदपि ओङ्कारेव। इसमें दो बार ओंकार आया है। अब ये अज्ञान और अविद्या के कारण लोग ओम को और ओंकार को अलग ही मानते हैं। तो और बाबा नानक ने जब लिखा ना उसको तो लिखने में ओंकार नहीं लिखा। ओंकार यदि लिखेंगे तो उसमें तो कक्का, रर्रा दोनों आएँगे। का और रा तो है नहीं जो लिखा है। तो ऐसे लिख करके ओम लिख करके एक का निशान डाल दिया, एक की संख्या डाल दी कि एक ही है है ना? एको वशी सर्वभूतांतरात्मा, एक ही है जो समस्त भूतों की अंतरात्मा है, समस्त संसार का अंतरात्मा है, वो एक है। अज्ञान और अविद्या के कारण लोग उसके गुणवाचक नामों को मुख्य नाम मान लेते हैं। जैसे कृष्ण नाम परमेश्वर का है, क्यों है? वो सबको अपनी ओर आकर्षित करता है। किसी भी रूप में कोई भी, किसी भी मत पंथ का आदमी हो, सब आकर्षित किसकी तरफ़ है? परमेश्वर की तरफ़। हिंदू है, मुसलमान है, सिख है, ईसाई है, यहूदी है, पारसी है, बौद्ध है, जैन है, कोई भी है, सब किसकी तरफ़ आकर्षित हैं? सब किसका नाम लेते हैं? ईश्वर का। क्योंकि वो सबको आकर्षित करता है। इवन ये वामपंथी हैं, ये जो कम्युनिस्ट हैं, ये भी किससे अपनी रोटी कमाते हैं? किसकी तरफ़ आकर्षित हैं? मुख्य सिद्धांत क्या है? ईश्वर नहीं है।
क्या है मुख्य सिद्धांत? किसने इनको आकर्षित किया? अपना सिद्धांत गढ़ने के लिए भी किसने आकर्षित किया इनको? नहीं तो कहते हैं, नहीं तो कह देते, आसमान नहीं है, सूर्य नहीं है, पृथ्वी नहीं है, अग्नि नहीं है, वायु नहीं है। नकार देते बहुत सारी चीज़ों को। बोलते दिखता नहीं है कहाँ? अरे दिखती तो वायु भी नहीं है। एक वामपंथी मेरे पास में आया, बोला तुम ईश्वर को क्यों मानते हो? मैंने कहा तुम नकारते क्यों? बोला दिखता नहीं है। मैंने कहा मेरे शब्द दिख रहे हैं कि नहीं? मैंने कहा आपको भूख लगी है? बोला बहुत ज़्यादा। दिख रही है? बोला नहीं। प्यास दिखती है? नहीं। तो कोई आपका अपमान कर दे, बेइज्जती दिखाई देती है? कैसा कलर है बेइज्जती का? है? अपमान का, इंसल्ट का कैसा कलर होता है जी? कैसे रंग की होती है बेइज्जती? कह दिया ना मेरी बेइज्जती कर दी, मेरा अपमान कर दिया। You insulted me, what the hell, who the hell you are, हैं? You insulted me. वो कैसी होती है इंसल्ट? कैसे रंग की होती है? भूख प्यास कैसी होती है? मान अपमान कैसा होता है? ठोकर लगी तो दर्द हुआ, दर्द कैसे रंग का है? हैं? कुछ मैंने कहा ये चीजें नहीं है क्या? बोला ये तो है। मैंने कहा दिखती है? बोला नहीं दिखती है। अरे मैंने कहा जब ये दिखती ही नहीं और है तो वो भी दिखता नहीं और वो है। बोला नहीं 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 वो नहीं है, वो नहीं है। तो मैंने कहा तुम्हारी रोजी रोटी का आधार तो वही है। कैसे? मैंने कहा आस्तिक कहता है ईश्वर है और नास्तिक कहता है ईश्वर नहीं है। दोनों का आधार क्या हुआ? दोनों के मत का आधार क्या है? आस्तिक का आधार क्या है और नास्तिक का आधार क्या है? बिना ईश्वर के नास्तिकता का मत चला के दिखाओ ना। बिना ईश्वर के आस्तिकता का मत चलेगा? आस्तिक मत चल सकता है बिना ईश्वर के? नहीं चल सकता। और नास्तिक मत चल सकता है? नहीं चल सकता। एक कहता है और एक कहता है नहीं है। कठोपनिषद में, कठोपनिषद के अंदर नचिकेता अपने गुरु को पूछता है, अस्ति ये के नास्ति ये के।
एक कहता है कि है। ये आज का झगड़ा नहीं है, ये वामपंथी अपने आप में फूले समाते हैं। हमने नास्तिकता का ढिंढोरा पीटा। अरे ये तो सदा से चले आए हैं विचार, सदा से। कोई सब ऋषि मुनि थोड़े ही है, सबका आत्मा सात्विक भाव वाला थोड़ी है, सात्विक गुणों वाला अंतःकरण सबका थोड़ी है। कोई तामसिक है, कोई राजसिक है, कोई सात्विक है, सबके अलग अलग है। आपके घर में दो बेटे पैदा हुए, एक कैसा है, एक कैसा है। चार बच्चे हैं, उनमें कोई एक कैसा है, कोई कैसा है। मैं, हमारे भाइयों में मैं संन्यासी बन गया और छोटे भाइयों को मैं दो को ज़बरदस्ती घर से उठा के लाया, गुरुकुल में पढ़ाया। मैंने कहा इनको भी संन्यासी बनाएंगे, दोनों ही भाग गए, दोनों ही भाग गए। एक कैलिफोर्निया में बैठा है, एक मान्यवर प्रधानमंत्री जी की सुरक्षा अधिकारी बना बैठा है। मैंने कहा चलो अभी भी अच्छा काम कर रहे हैं, कोई बात नहीं। पर मेरी इच्छा क्या थी, सच बता रहा हूं, मेरी इच्छा क्या थी, सन्यासी बने, और मेरे से छोटा वाला गृहस्थी बन गया। उनकी इच्छा थी कि ये गृहस्थी बने। वो लड़े इस बात पे, बोला अपना तो बेड़ा गर्क कर लिया, ऐसे सीधा बोले मेरे को, अपना तो बेड़ा गर्क कर लिया, इनका और करने पे तुले हुए। और मैं उनको कहता हूं जो गृहस्थी बने, तूने अपना तो बेड़ा गर्क कर लिया, इनका और करने पे तुले हुए हो। तो जो व्यक्ति स्वयं होता है वही वो दूसरे में देखता है और उसको वैसा ही बनाना चाहता है। ये मनोविज्ञान का है। एक बालक चरित्रवान है, मैं आपको उदाहरण देता हूं। एक बालक बिल्कुल सभी बालिकाओं के साथ बहन की तरह व्यवहार करता है और चरित्रवान है, उसको कोई कुछ भी उसके चित्त में मलिनता नहीं है। तो वो यदि कोई लड़का लड़की को साथ बैठे हुए देखेगा तो वो अपने जैसा ही समझेगा उनको कि ये जैसे मैं हूं वैसे ही ये है। और एक बालक यदि निकम्मा है, बिल्कुल आवारा एक नंबर का लफंडर, और यदि वो बहन भाई को भी साथ बैठे हुए देख रहा है कहीं पार्क में, तो क्या सोचेगा कि निकम्मे हैं, बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड बैठे, ऐसे बोलेगा, क्योंकि वो वैसा है, क्योंकि वो वैसा है। उसका एक उदाहरण और सुनो।
एक घर में एक बार क्या हुआ कि एक व्यक्ति रात को घर से बाहर निकलते हुए किसी ने देखा, गली में घूम रहा रात के बारह एक बजे। तो एक व्यक्ति गली में देखा तीन व्यक्तियों ने। वो तीन व्यक्ति कौन थे? एक था चोर और एक था साधक और एक कौन था? हमने बोला ना तीन थे, हैं? एक तो था चोर और एक था साधक और एक था तीसरे नंबर का निकम्मा, जो रात को ये देखता था कि किस घर में पुरुष नहीं है वहीं घुसना है जा करके। वो मनाइजर अंग्रेजी में उसके लिए शब्द है, जो औरतों का ही पीछा करने वाला था। तो वो आदमी जब वहां गली में देखा, तो जब चोर ने देखा तो चोर ने क्या कहा? ये भी कोई चोर है। और जो निकम्मे ने देखा, चरित्रहीन पुरुष ने देखा, तो उसने कहा ये भी मेरी तरह दांव लगाने के चक्कर में है। और जब साधक ने, योगी ने, प्रभु के उपासक ने देखा तो कहा ये भी कोई ध्यान लगाने के लिए जंगल में जा रहा है। और वो क्या है वास्तव में किसी को पता नहीं। तो ऐसे ही 99.99% हमारा जो परसेप्शन है ना किसी के बारे में, वो वही है जो हम हैं। इसलिए झगड़ा होता है। अपना, अपने आप को व्यक्ति प्रोजेक्ट करता है दूसरे में, अपने को, स्वयं को, स्वयं को थोपता है अपने से, क्योंकि जैसा जैसा व्यवहार देखता है वैसा वैसा मैंने किया था तो ये यही है। तो गुणवाचक नाम परम पिता परमेश्वर के असंख्य हैं, असंख्य, गिन ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि उस प्रभु का गुणों का कोई और छोर नहीं है, और छोर नहीं है। तो इसलिए कृष्ण नाम परम पिता परमेश्वर का है, वो सबको आकर्षित करता है। Who attracts you, वो अट्रैक्ट करता है आदमी को। कृष्ण आकर्षणे धातु है संस्कृत में, जो आकर्षित करता है।
मैं अभी एक गाँव में गया हवन कराने के लिए तो एक लड़की पढ़ी लिखी मतलब काफ़ी यूपीएससी की तैयारी कर रही, गले में एक छोटा सा वो ऐसे गोद में एक बालक ले रही, छोटा कपड़े में लिपटा हुआ। तो मैंने कहा, ये पता नहीं क्या है। मैंने उसे पूछा, ये क्या है? ये मेरा भगवान है। मैंने कहा, कौन है? बोला, लड्डू गोपाल है। मैंने कहा, लड्डू है तो खाओ। बोला, नहीं नहीं नहीं, इसका नाम लड्डू गोपाल है। मैंने कहा, एक बार दिखाओ। तो मैंने कहा, देखा। अरे मैंने कहा, लड्डू तो बूंदी का होता है, ये पत्थर का है। बोला, नहीं नहीं नहीं, आप स्वामी जी से पत्थर ना कहो। अच्छा मैंने कहा, चलो मैं नहीं कहूँगा, आप बताओ ये क्या है, आप कितना पढ़े हो? बोला, मैंने तो बीएससी किया है, अब एमएससी कर रही हूँ। मैंने कहा, अच्छा यदि इसका एक टेस्ट करेंगे, इसको लेबोरेटरी में डालेंगे तो ये क्या है? बोला, है तो पत्थर। मैंने कहा, बस मैं तो, बाकी तो आपकी भावना है, अब भावना कर रहे हो वो एक अलग बात है, मैं उस विषय पे नहीं जाता ना तुम्हें छेड़ता, पर है क्या ये? बोला, वाक्य में क्या, वास्तविक रूप से? बोला, वास्तविक रूप में तो खैर पत्थर का ही बना है। बस मैंने कहा, इतनी सी बात है, जो चीज जिससे बनी है वो वही कहलाएगी। लोहे से बना हुआ तो लोहा ही कहलाएगा ना, आग में डला हुआ लोहा आग ही कहलाता है, आग में डली हुई लकड़ियाँ भी आग बन जाती है। तो धीरे धीरे अब अब आदमी को पहचान ही नहीं रही कि किसकी तो पूजा करे और किसकी ना करे। तो कृष्ण किस लिए है भगवान? वो क्या करता है? अपनी ओर आकर्षित करता है। ये तो कृष्ण का आध्यात्मिक अर्थ है। और भौतिक अर्थ क्या है? काला है, बहुत सुंदर लगते हैं। बूढ़े बुढ़ापे में भी बाल रंग के रखते हैं लोग, काला दिखने के चक्कर में। अच्छा, ये भी अलग बात है, भारत में काले बालों की प्रशंसा है, तो यहाँ मैं एक देश में गया, वहाँ भूरे बालों की प्रशंसा है, तो बचपन में ही बालक के बाल भूरे रंग देते हैं। हाँ, यहाँ पतले होठ की प्रशंसा है, साउथ अफ्रीका में मोटे होठ की प्रशंसा है। वो पैदा होते ही लकड़ी के गुटके डाल देते हैं आदिवासियों की, एक लकड़ी के नीचे, होठ के नीचे ना, लड़की के एक लकड़ी का गुटका डाल देंगे तो बहुत मोटा होठ होना चाहिए। आपने देखा होगा अफ्रीकन महिलाओं के होठ मोटे होते हैं। चाइना में छोटे पैर की प्रशंसा है, पैदा होते ही लड़की को लोहे का जूता पहना देते हैं, पैर को आगे बढ़ने ही नहीं देते। आप देखना गूगल पे जा करके पैर इंगे बिंगे हो जाते हैं लड़कियों के छोटा रखने के चक्कर में। ये भौतिक चीजें अलग हैं।
आध्यात्मिक अर्थ अलग है। राम का भौतिक अर्थ है, अयोध्या में पैदा हुए दशरथ के परिवार में एक बालक का नाम राम रखा और उन्होंने तपस्या, बल, साधना, उपासना, विद्या, तेज, ब्रह्मचर्य का पालन करके मर्यादा पुरुषोत्तम पदवी को पाए। और आध्यात्मिक नाम, अर्थ क्या है राम का? आध्यात्मिक अर्थ सुनो क्या है। रमंती योगिनाम मध्ये यस्मिन वा योगिनः रमंती। जो योगियों में रमण करता है और योगी जिसमें रमण करते हैं, ये राम का आध्यात्मिक अर्थ है। योगी उसमें रमण करते हैं। सारे योगी किसमें रमण करते हैं? परमेश्वर में। इसलिए वो राम है। रमंती योगिना मध्य। सारे योगियों में कौन रमण करता है? परमेश्वर। इसलिए वो राम भी है। आकर्षित करता है, इसलिए वो कृष्ण है। सबसे बड़ा ऐश्वर्यशाली है, इसलिए वो इंद्र है। सर्वव्यापक है, इसलिए वो विष्णु है। कल्याणकारी है, इसलिए वो शिव है। शांति कारक है, इसलिए वो शंकर है। शंकर बदनाम किसके लिए है? तांडव करने के लिए कि ब्रह्मा, विष्णु, महेश महेश तो कहता मिटाता है। अरे कहाँ मिटाता है? नमस्कार मंत्र है ना वेद में, संध्या का सबसे अंतिम मंत्र है ना। ये जो ओम नमः शिवाय कहाँ से आया? लोग शिव का मंत्र जपते हैं ना, ओम नमः शिवाय, कहाँ से आया? वेद से। संध्या में जब नमस्कार मंत्र बोलते हैं, बोलो ओम नमः शंभवाय च मयो भवाय च नमः शंकराय च मयस्कराय च नमः शिवाय च शिवतराय च। वो तो चौथा हिस्सा जपते हैं, चौथा भी नहीं, छठा हिस्सा जपते हैं। पूरा मंत्र तो ये है, छह नाम है, छह। शंभु वो है ना, कौन सी मुसलमान लड़की थी? शंभू शंभू गाया और वो फतवा जारी हो गया। पर शंभू शब्द तो वेद में है। शंभू नमा शंभवाय, शंभू के लिए नमन है। मयो भवाय, आनंद का स्रोत होने से नमन है। नमः शंकराय, शांति का सागर होने से उसको नमन है। नमः मयस्कराय, आनंदित कर देने वाले को नमन है। नमः शिवाय, कल्याण करने वाले को नमन है। नमः शिवतराय, और महाकल्याण करने वाले को नमन है। और क्या कहते हैं? गजब की बात। ये पौराणिक पोंगापंथी लोग, पोप, इनको पोप लीला करते हैं। महर्षि दयानंद जी महाराज ने इनका नाम रखा है पोप। ये क्या बोलते हैं? आर्य समाजी राम को नहीं मानते, कृष्ण को नहीं मानते, शिव को नहीं मानते, विष्णु को नहीं मानते। हम ही मानते हैं, वो तो मानते ही नहीं, खुद मानते नहीं है। मैंने क्या बोला था अभी? दूसरे के ऊपर क्या आरोप लगाता है आदमी? जो वो स्वयं है। ध्यान रखना, your eye does not see what your mind knows not. जो आपका मन नहीं जानता वो आपकी आंख देखती नहीं। Your speech does not speak what your mind knows not. Your ear does not hear what your mind knows not. Your brain, your intellect does not understand what your mind knows not. मैं अभी तेलुगु बोलने लगूं, आपका दिमाग समझ लेगा? समझ लेगा? मैं अभी मलयालम बोलने लगूं, आपका दिमाग समझ लेगा? नहीं समझ सकता। क्यों? क्योंकि मन पे वो संस्कार है ही नहीं है। सबकॉन्शियस माइंड में वो मामला है ही नहीं है। सही मायने में परम पिता परमेश्वर को और देवताओं को, सारे देवी देवताओं को और भगवान को वैदिक धर्मी ही मानता है। वैदिक धर्मी ही मानेगा, और कौन मानेगा? और तो मान ही नहीं सकता।